हाई दोस्तों अससलाम वालेकूं कैसे आप लों मैं अब नबील है iOS 13.1.3 Apple ने रिलीज कर दिया अपने सारे iPhones पे जो iOS 13 के साथ compatible है यह एक stable version है जो public के लिए Apple ने रिलीज किया है अपडेट से पहले जो available free space था मेरे phone पे वो था 56.65 GB और अपडेट के बाद यह 57.22 GB हो गया है तो थोड़ा सा available free space बड़ा है iOS 13.1.3 का जो अपडेट साइस है वो तकरीबन 144 MB का है iOS 13.1.3 जो है एक bug fixes वाल अपडेट है जिसके अंदर टोटल पे आपको 10 bug fixes देखने मिलेंगे तो आईए एक ऐसे bug fixes है और क्या इसमें नया है यह आपको इस वीडियो में बताता हूँ पहला जो अपडेट यहाँ पे किया गया है या problem solve किया गया है वो है incoming calls related जब incoming call आता था बहुत सारे लोगों ने मुझे complain की है कि vibration जो है उनका phone नहीं करता था यानि कि phone vibrate नहीं होता था तो वो वाला problem जो है ringing के time पे vibration का इस वाले update में fix कर दिया गया है अगला जो fix यहाँ पे किया गया है दोस्तों वो mail application से related है mail application के अंदर अगर कोई meeting का invite भेजता था तो उसको open करने में problem आ रही थी पिछले वाले update में तो वाला problem जो है यहाँ पे fix कर दिया गया है अगला जो fix यहाँ पे किया गया है दोस्तों वो health application से related है लेकिन आपके कोई भी काम का नहीं कि यह health application भली आप use करते हो अगर आप daylight savings का इस्तमाद करते है जो के US में लोग करते है तो ही आपको यह वाला जो है bug fix देखने मिलेगा क्योंकि health application में कुछ data जो है display correctly नहीं हो रहता daylight savings अपलाई करेंगे तो अगला जो problem यहाँ पे solve किया गया है दोस्तों iCloud backups related ही है जब restore करते हम iCloud backups है तो कुछ apps जो है fair हो जा रहे थे update और download होने के लिए तो वाला problem भी यहाँ पे solve कर दिया गया है अगला जो problem यहाँ पे fix किया गया है दोस्तों वो है apple watch related apple watch की pairing में problem आ रहा था पिछले वाले update में तो वाला bug fix जो है यहाँ पे किया गया है इसके बाद दोस्तों जो issue solve किया गया है वो apple watch पे notifications related है बिल्कुल मुझे भी यह problem face करने को मिला कि apple watch पे हर notification जो है properly display नहीं हो रहा था कुछ notifications आ रहे थे कुछ नहीं आ रहे थे तो यह वाला problem भी यहाँ पे solve किया गया है यहाँ पे airpods, headsets और कुछ hearing aids जो है वो properly connect नहीं हो थे उनका connection था और reliable नहीं था तो वो problem भी यहाँ पे solve किया गया है last जो यहाँ पे fix किया गया है दोस्तों वो game center से related रहे अगर आप apps launch करने में खास करके game launch करने में game center का इस्तमाल करते हो apple के यहाँ पे जो उसका launch time है उसका performance है वो यहाँ पे improve किया गया है iOS 13.1.3 के साथ iPad OS 13.1.3 भी आ गया और यह 102 MB का update है मेरे iPad के लिए update से पहले था available free space 12.75 GB और update के बाद यह हो गया है बढ़के 13.28 GB तो यहाँ पे available free space बढ़ा है और iPad OS के अंदर भी वो ही सारे bug fixes किये गये है जो के iOS 13.1.3 में किये गये है तो यहाँ पे आपको कुछ अलग देखने को नहीं मिनने वाला तो दोस्तों यह वाला जो update है iOS 13.1.3 आप आगे जाके update कर सकते हो पिछले वाले update में जो कुछ problems थे उसमें से काफी सारे problems जो है इस वाले update में fix कर दिये गया है चोटा सा update है आप चाहो तो अपने iPhone पे इसको install कर ले उभी तता हो दोस्तों आपको आज का वीडियो पसने आ चल도 आपको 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 न आपको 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 तो कानाना अपको आपको आपको कर था आपको का पकोक वाले update में укiceום क्वाले 나오 है रवाले.말 कर दोस्तों इसको अवह भ्ताफरा रहरा, चौनाना, इसका